महादेव जी आपसे कहते हैं, एक महान वित्तिय आशीरवाद आपके पास आने वाला है, और आप अपने जीवन में आने वाली प्रचुर्ता से आश्चर्य चकित होंगे। पैसा अनायास आएगा, और 2023 के अंध तक आप वित्तिय स्वतंत्रता प्राप्त कर लेंगे। अगर आप महादेव जी पर विश्वास करते हैं, तो इस विडियो को लाइक करें। और मैं आपके जीवन में चीजों को बेहतरी के लिए बदल दूनगा। आपके छुपे हुए आंसू और कश्ट समाप्त हो जाएंगे। यह आपकी शान्ती और आशीरवाद का मौसम है, इसलिए उन्हें प्राप्त करने के लिए इस विडियो को अंध तक देखें। उमीद करें कि सच्छा प्यार, धन और अच्छा स्वास्थय आप पर बरसेगा, जिससे आपके जीवन में अपार खुशियां और खुशियां आएंगी। आप आशीरवाद, अच्छे स्वास्थय, खुशी और वित्तिय प्रचुर्ता का अनुभव करें। महादेव जी में अपने विश्वास की घुशना करें और आप नुकसान और बुराई से बच जाएंगे। इस महीने, एक के बाद एक अप्रत्याशित आशीरवाद, अच्छी खबर और जीवन बदलने वाले चमतकार प्राप्त करने के लिए तैयार हो जाए। आप एक बार फिर खुशी, उपचार और विकास का अनुभव करेंगे। आपके जीवन में खुशी, उपचार और समरिद्धी आपके महादेव जी की दिव्यक रिपा से आएगी, नकि आपकी अपनी शक्ती से। प्रभू अपने लोगों के लिए स्वास्थ्य, उपचार, प्रचुर, शान्ती और सुरक्षा का वादा करते हैं। भाग्यशाली संख्या 1111 विश्वास के साथ घोशित करें, महादेव जी हमारे भगवान है, मुझे किसी चीज की कमी नहीं है। निश्चित रूप से उसकी भलाई और अटल प्रेम मेरे जीवन के सभी दिनों में मेरे साथ रहेंगे, और मैं हमेशा के लिए प्रभू के घर में निवास करूँगा। यदि आप विश्वास करते हैं, तो 1111 टाइप करें। महादेव जी कहते हैं, ही प्रिय शत्रूओं, मेरे संधर्शों पर आनंद मत करो, क्यूंकि जब मैं गिरूंगा, तो फिर उठूंगा, जब मैं अंधकार में बैठूंगा, तब भगवान मेरी ज्योती धहरेगा। आपका अगला आशीरवाद आपको सावधान कर देगा, क्यूंकि प्रभू आपकी प्रार्थनाय सुन रहे हैं। जल्द ही, आप उसकी अच्छाई से आश्चर्य चकेत हो जाएंगे। आशू, दर्द और रातों की नींद खत्म हो रही है, क्योंकि जीवन बदलने वाली आशीशे आपकी ओर आ रही हैं। आपके दर्द, तनाव और हताशा का मौसम समाप्थ हो रहे हैं। भगवान आपको व्यसन, अवसाद और उदासी से मुक्ती दे रहे हैं। याद रखें, महादेव जी कभी भी आपके आशूओं को नजरंदाज नहीं करता, आपकी पूजा को कभी अंसुना नहीं करता, या आपके दर्द को कभी चुप नहीं कराता। वो देखता है, सुनता है, और तुम्हें बचाएगा। मैं आपसे आगे बढ़ रहा हूँ, आपका रास्ता सीधा कर रहा हूँ और सही लोगों, अफसरों और आपकी सभी समस्याओं का समाधान धून रहा हूँ। मुझे तुमसे प्यार है, मैं घोशना करता हूँ कि स्वर्ग तब तक विश्राम नहीं करेगा जब तक आप पूरी तरह से धन्या नहीं हो जाते। महादेव जी के नाम पर मैं आपके जीवन से हर कठनाई और कठनाई को दूर करने का आदेश देता हूँ। जीवन की रोटी मैं हूँ। जो कोई मेरे पास आएगा वो कभी भूखा न रहेगा और जो मुझ पर विश्वास करेगा वो कभी प्यासा न होगा। विश्वास तूफान के बीच में भगवान की स्तुती करना, धाटी में उस पर भरोसा करना और अंधेरे में उसका अनुसरन करना है। पूजा के माध्यम से आपको सही जगया पर ले जाया जाएगा। सही लोग और सही दर्वाजा पूजा करना शुरू करें और जीत का अनुभव करें। भगवान आपके जीवन के हर नकारात्मक चक्र को तोड़ रहे हैं। आप स्वतंत्रता, समृत्धी, सौभाग्या और शक्ती के एक नए मौसम में प्रवेश कर रहे हैं। इसलिए इसे महादेव जी के नाम पर प्राप्त करने के लिए तयार रहें। भाग्या शाली संख्या 8888 महादेव जी न केवल आपके भाग्या में आपका मार्ग दर्शन करेगा बलकि दूसरों को भी दिखाएगा कि वो आपके पक्ष में है। अपने सभी प्रयासों में केवल महादेव जी पर विश्वास और भरोसा रखें। आपके लिए कुछ अद्भूत होने वाला है, चाहे वो आपकी सपनों की नौकरी हो, जीवन साथी हो, या आपकी बेतहाशा कल्पना से परे सफलता हो। जैसा कि पवित्र शिव पुरान में कहा गया है, प्रभू महादेव जी का सच्छा प्रेम कभी समाप्थ नहीं होता। उनकी दया कभी समाप्थ नहीं होती, उनकी विश्वास्योग्यता महान है, उनकी दया हर सुबह नए सिरे से शुरू होती है, इस पुजा में मेरे साथ शामिल हो, आज मुझे प्रेम, उपचार प्राप्थ होगा और बहुतायत जिसका मैं हकदार हूँ, मेरा पूरा सफलताओं, चमतकारों और अनुग्रह की अपेक्षा करें जैसा पहले कभी नहीं हुआ, याद रखें कि शाश्वत महादेव जी आपकी शरण है, और नीचे उसकी अनन्त भुजाएं हैं, वो तेरे शत्रूओं को तेरे सामने से ये कहकर निकाल देगा, कि उन्हें यदि आप महादेव जी के प्रतिवफादार रहेंगे, तो वो आपको अत्यधिक सफलता प्रदान करेगा, आपके आंसु समस्याओं के कारण नहीं, बल्कि इसलिए बहेगे कि भगवान ने आपकी सभी पूजा का उत्तर दे दिया है, चाहे आप किसी भी परिस्थिती का स उसके हाथों में हैं, जब उदासी आप पर हावी हो जाए और आपकी आंखों में आंसु भर जाएं, तो ये तीन बाते याद रखें, चिंता करने के बजाए पूजा की ओर मुडें, अपनी जरूरतों के बारे में महादेव जी से बात करें, और उसने आपके और आपके प इश्राम किया, आपको शक्ती देने और किसी भी बाधा को दूर करने में मदद करने की शक्ती है, आगामी सप्ताह दैविया हस्तक्षेप, चमतकारी समाचार और परिवर्तनकारी सफलताओं से भरा होगा, आपका सबसे महत्वपूर्ण रिष्टा महादेव जी के साथ हो स भाग्यशाली संख्या 888 उसके पास सबसे तूटे हुए दिलों को भी ठीक करने और सबसे गहरे घावों को शान्त करने की शक्ती है, उनके प्रेम और अनुग्रह पर भरोसा रखें और आप शान्ती और आनंद के उस स्तर का अनुभव करेंगे जो सभी समझ से परे है, आपको आशीरवाद देने का फैसला करते हैं, तो सब कुछ आपके पक्ष में हो जाएगा, भले ही दूसरे इसे रोखने की कोशिश करें। अपने हरिदय में सच्छी कृतग्यता के साथ उस धन को स्वीकार करें जो आपके पास पहले से हैं, और उन आशीरवादों की प्र जिबुत योजनाओं की आशा करते हैं, तो उत्सा बढ़ता हुआ महसूस करें, चाहे वो एक लोटरी टिकट जीतना हो, एक खुशाल शादी हो, या एक बड़ी सफलता हो। यदि आप खोया हुआ, निराश और उदास महसूस करते हुए ठक गए हैं, तो मेरी ओर मुड़ें, जब आपका दिल उदासी से भर जाए, और आपकी आँखों से आशू बहने लगें, तो इन तीन चीजों को हमेशा याद रखें, महादेव जी आपके साथ हैं, भगवान आपके साथ हैं, और भगवान हमेशा आपके साथ रहेंगे। आपके हाथ भारी धन को आकरशित करेंगे, और आप अपने जीवन में प्रचुर मात्रा में धन का प्रवाह देखेंगे। यह आपके द्वारा जहेले गए सभी संधर्शों और असफलताओं से उबरने का मौसम है। मैं यहाँ वो सब कुछ बहाल करने के लिए हूँ जो दुश्मन ने आपसे चुरा लिया है। मैं असीमित धन, स्वास्थ्य और समरिद्धी से आपके होश उड़ा दूंगा। तो भगवान से अप्रत्याशित चमतकार प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें। आप महादेव जी के प्रती वफादार रहे है और वो आपके प्रती वफादार रहेगा। उस पर भरोसा रखें और आप उसके वादों को अपने जीवन में पूरा होते देखेंगे। आज मैं आपके परिवार को सभी गलत कामों से बचाने के लिए आपके कर्ज और बिलों का ख्याल रखने के लिए स्वर्गदूतों क को भेज रहा हूं। आप अकेले नहीं हैं और मैं हर कदम पर आपके साथ हूं। अगर मैं आपके पक्ष में हूं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन आपके खिलाफ है। तुम मेरे बच्चे हो और मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। भाग्यशाली संख्या 555 साथ ही मैं वो सब कुछ हटा रहा हूं। जो आपको नीचे ला रहे हैं। मैं आपको दर्द, संधर्श और अभाव से उपचार, सहचता और प्रचुरता की ओर ले जा रहा हूं। महादेव जी चाहते हैं कि आप अब ये कहें मुझे पता है कि भगवान से दूर रहना क करें। महादेव जी कह रहे हैं आज एक चमतकार आने वाला है जो आपको उचे स्तर पर ले जाएगा। जीवन आपकी सभी इच्छाओं में सकारात्मक उर्जा प्रवाहित करेगा जो सर्वोच भलाई के लिए हैं। अपने जीवन के सभी क्षेत्रों में प्रोत्साहित औ धैरिया रखें और अपनी यात्रा पर भरोसा रखें जो सामने आ रहे हैं वो सार्थक है उन क्षणों में जब आपको लगे कि आपको अब तक जीवन में आगे बढ़ना चाहिए या ऐसा महसूस हो कि भगवान आपके जीवन में कुछ नहीं कर रहे हैं तो याद रखें कि वो आपके चरित्र का निर्मान कर रहा है और आपके हाथों को इतना मजबूत बना रहे हैं कि जो कुछ भी आपके सामने आ रहे हैं उसे सहन कर सके जीवन का अगला मौसम वो हमें अगली पदोननती खुले दरवाजे या अवसर प्राप्त करने की तुलना में हमारे अधिक जाना भगवान समान बनने के बारे में अधिक चिन्तित है जो अंतता अस्थाई होगा महादेव जी आज तुम से कह रहे हैं भगवान तुम्हारी आग्याकारिता को देखता है वो आपको विश्वास करते हुए देखता है जब आप निराश हो सकते हैं वो आपको प्रशन करते हुए सुनता है जब आप शिकायत कर रहे होते हैं वो आपको खीचते हुए देखता है जब आप पीछे हट रहे होते हैं मेरा विश्वास है आप में से कई लोग अपने उपचार की ओर बढ़ने वाले हैं अपनी स्वतंत्रता की ओर चलने वाले हैं एक महान रिष्ट आप अपने जीवन में भगवान को प्रकट होते देखेंगे। महादेव जी आज आपसे कह रहे हैं, इस नए महिने को नई शुरूत्थ, नई शुरूत, उपचार और अधिक आतिम प्रेम के बारे में बताएं। ये साल का सबसे जादूई महीना है, उस जादू को अपने दिल में बसा लें। स्वयम आनंद लें और कुछ आनंद लें। हम आपको खुश देखना बहुत पसंद करते हैं। भाग्यशाली संख्या 888 इस सप्ता के अंत में कुछ तनावपूर्ण और दर्दनाख आपके जीवन से बाहर निकल जाएगा और उसकी जगा कुछ अद्भूत और सुन्दर ले लेगा। इसे प्राप्त करें और भगवान को कार्या करते हुए देखें। यदि आपको विश्वास है तो 888 टाइप करें। आज ये संदेश मिलना इस बात का प्रमान है कि आपकी हाल की पूजा भगवान ने सुन ली हैं। ये इस बात की पुष्टी है कि आपके इरादों और गहरी इच्छाओं को प्राप्त कर लिया गया है, समझ लिया गया है और उन्हें क्रियानवित किया गया है। आप जिस स्थिती का सामना कर रहे हैं, वो जल्द ही आपके लिए बदल जाएगी और जो आपके लिए सबसे अच्छा है, वो धीरे धीरे आपके सामने प्रकट होना शुरू हो जाएगा। वास्तविक्ता तब तक आपको आराम करने, विश्वास रखने और प्रवाह के साथ चलने के लिए प्रोचसाहित किया जा रहे हैं। उस पत का अनुसरन करें, वर्तमान में स्वयम को आपके सामने प्रकट करना शुरू कर दिया है, यह आपको महानता की ओर ले जा रहा है। यदि आप महादेव जी में विश्वास रखते हैं, तो उम नमाः शिव टाइप करें। महादेव जी का आशीरवाद प्राप्त करने के लिए हर हर महादेव टाइप करें। आपकी आत्मा महादेव जी से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। इसे आगे देखीं, इस संदेश में कुछ ऐसा है, जो आपकी जीवन में प्रचुरता प्रकट करने में मदद करेगा। क्रपिया इसे नजर अंदाज न करीं।